करीबों के लिए अच्छी बात है अगर बदलाओ आ जाएगा तो लेकिन हमारे कहने को मतलब भाई साब यही है कि जो 300 रुपए की मज़ूरी करता है तीन सो रुपए तो बच्छों को क्या खिलाएगा और बचाएगा पढ़ाएगा तादास से ज्यादा महेंगाई है पिछले दस साल में बहुत ज़ादा बड़ी है चाहे पीट्रल की दाम हो या रसोई के कैस के दाम हो और जंता बहुत परसान है नहीं रजड़गाए है नही पर है लिखा, बहुता पराद लिखा लिगा दिकानों करें। अच्छे बड़ी आसरकार में आपनी काम करें, उसको मुफ़त में कुछ न मिले, मुफ़त में न मिले, काम करने के लिए हम कैसे कोई फैक्ट्रियां डाल दें, कुछ कर दें, बेरोजगार पढ़े लिखे लोग इधर सो अधर भी रूम रहे हैं, उनको नमक रोटी अपना प पढ़े लिखे लंगे, बेरोजगार याव ऑना पहना रह रहा हैं, जो थोला काम करते हैं, रासन देज़िया पाद किलो, अभी को कहते हैं कि गरीवी नहीं मेरे अधराश में, और जब अजब रासन को जा रहा हो रहा हैं, इनको रोजी रुदगार दो, अपने बच्चों कुछ पढ़ा सके कम से कम उस लायग बना सके और बच्चे लायग हो जाए को उनको काम के लिए जो आप इतना पैसा फूख रहे आप तो ने फैट्टी तर्टी अगरा अलगाते बाई से हगाए मैं तो बत्के पढ़र लिखे अपना रोधी अश्डार करें अघन्दा करें आप रखो जिते हुए नाौटी अउर्गांधी जीते हुए दाल गंदी जीते हुए जिते हुए अग्या है और जहां सब तश्क्रा पिर हम लोग आएक आदमी के बारे मंकिया तो यहां अपने बारे में क्या सोचे जहां सब कोई जहां बहीया जैसे कहाई वैसे होगा यह लिकर एक वोट सी सरकार बनती विगरती है वो तो आपकी बाद विल्कुर सब्सक्राइब कोई असर है आपके उपर अरे भाईया सब आप असर काहे नहीं ना जैसे आप जैसे सहवन के आप देख सकते हैं अप देख सकते हैं कि राषन के लिए एक बड़ी लंभी कतार है और अभी जिसा कि इंडिया कर्बंदेन ने कहा है कि हम लोग सत्ता मियाने पर 10 कुल राशन देंगे तो कुछ यहाँ पर मैलाए भी है कुछ बात करते हैं आप राशन के लिए बैठे हैं यहाँ पर सब लोग अच्छ आपि कодश्य देंगे तो अभी कॉंग्रस थे कहा कि 10 कुल राशन देंगे यह बात आप तक पहुच्शे होगी तो क्या लगता है कि महेंगाई के इस दौर में कुछ बदलाव आएगा एक लाख रुपे से लोग सब्सक्राइब करता है उसके चार-पांच बच्चें हैं तो कैसे पालेगा तो क्या लगता है कि अब जो आप पैसे नहीं बचे नहीं बहुत है बच्चे पड़ा नहीं पारे तो इससे कुछ बदलाव आएगा एगा तो अच्छी बात है अगर आ जाएगा तो लेकिन हमारे कहने क मतलब भाई सब्सक्राइस यही है कि जो तीन-स रुपए की मजुदूरी करता है तीन-स रुपए तो बच्चों को क्या खिलाएगा और बचाएगा क्या पढ़ाएगा क्या लिखाएगा बहुत ज्यादा महिंगाई है पिछले 10 साल में महिंगाई बहुत जदा बड़ी है जाहे पेट्रोल की दाम हो या रसोई के कैस के दाम हो कोई भी चीज हो तो तो महिंगाई की तो महिंगाई से निजत बाने के लिए क्या करना चाहिए अभी रहूल गांडियाग की आसे कोन्ते हैं वाइ दिखाए पाराओ लिगा तु अब और प्रिस भीज बहुत महिंगी है महिंगे तो हाई है प्राइबेट बंचे पढ़ाते हैं जो जो मिला वही खाते है कुछ अच्छा खाना नहीं खा सकते हैं यह बहुत बड़ी इंपॉर्टन्ट विशह है कि जो मिला वही खा लेते है अच्छा मुझे बताई यह सब लोग की राहूल गांदी कहते हैं कि हम सत्ता में आएंगे तो महिलाओं को सीधे उनके खातों में एक लाक रुपर सनाना देंगे या महिना का आठ जाब रुपर देंगे और वो यह भी कहते हैं कि युवाओं को पहले दोक्री पक्की देंगे करेंगे क्योंकि मोदी जी कहते हैं कि दो भाइसों में से कावर से जाएंगी तो इससे तो अच्छा है अगर वो हमारे लिए इतना बदलाव करेंगे तो हम भी उनके लिए करेंगे बिल्कुल हाँ आप कुछ कह रहे थे बताईए सब कहोती बात है कोई कोई कुछ की नहीं करता है नहीं जैसा अभी सुने सुने मेरी बात सुनिये बिरा जब उनकी साथकार कॉंग्रेस की देलंगरा में आई और करना तक में परिशान होते बच्चे हैं वह तीन सुरुपिया दिहारी में क्या कर लेंगे या बताईए आप लेड़ा, आठ बजे से लाइन लगा है, भजरह 12 से लाइन लगा है? अब लाब अमिन नहीं पर रहा है, तो किया होगा? च्या होगा यह बताईए, अरे जिसका लग रहा है है, उसका रासन देज है? तो राशन देन में इतनी दिक्कत क्यों है भाई? इतना प्रेशाण करे इतनी दिक्कत की ओर यह 4 गंटे से लाइन में लगे है राशन देने के लिए ज़िए सरवर की प्राब्लम है तो बढ़ी चार घंटे से प्राइप बदा देना चाहिए था लोगों आपने कहे देना लेकिन भाई साब कुछ हो नहीं रहा कि करना टक में कॉंगर्स सरकार आई तो रोड़े महिलाओं को दोधरों के देना वाज़ा किया था वह सही था वह जो यह नियम हो गया बहुत गलत हो गया नहीं सोथमाय कंना जमारा मोदारा मोदा अधर intensity को गार आई रोड़ी दो नहीं डंपार्कार श्रीया था रहा दोड़ू हो तो चलाई जमा फाने हो जर बाल आई ताल ना कि शेकिनार और संत्क हो पर है को गोर्स खाकर दार्यद में कि इते दू ना करें दार्श के दोता अब गरीब है तो कहां से बनवाले का उनका माइन नहीं नहीं है अच्छा आपका वोट है आपका तो इसको किस बार देंगे अरे दियाबए देखा बदा हो वह कदा दियाबए देख तो है यह है वोट देराई है आपने पटीस साल से सोजया गांदी को जिताया है जन्ता मुद्धों पर वोट देंगी जो परिशानी है जो माहिंगाई की मारा आप छेल रहे हैं बहुत गरीबी है बच्चों को बड़ा नहीं पा रहे है तो यह मुद्धिया आपके लिए महतोपुरूना है आप सब के लिए महतोपुरूना मस्तफ़ानी है इस लिए बहुत इंपॉर्टन बच्चों की शादी में बच्चों की शादी करें इस लिए बहुत इंपॉर्टन मुद्धा भी है कर पर भी कोशिश करें लेकिन मेंगा इतनी दी बहताशा है कि पैसा बची नहीं रहा है यहाँ के जनता का दर्थ है यह पीड़ा है और इस पे तमाम रोजजदिक fairy अंने ध्यान देने के जोरुत है शुक्रिया शुक्रिया हुए क्या नाम है यपका है हमारा नाम गुड़ी है गुड़ी जी ऑप हमारे पती थोड़ा से थोड़ा से कम जो रहे वहीं दू-तिन सो की मस्दूरी करते हैं तो साड़े दिन बच्चेन को पेट पाल लेकि जोने की खाएं बच्च पढ़ाता है तो बच्छ कोई एक लड़की है दासवे में चल रही इस्फु इन वाली स्कूल में एक जाति पिछा बन ऑल मंदिट्मि में जाता है अब कुसी तरह तो रावल गंधर रहे हैं तो बहुत बहते श्वर्यान किह तुपर मंगा यसया उब पूंगर्स को देख रहे हैं कॉंगर्स के तो सांसत सोनिया गंदी जी लगबग मेरे काल से पचीस साल से ही सांसत है जी अब ही तक तो थी वह वाट ठीक है पर अब फिर से एक बार लाना चाहते हैं तो जो युवाओं है आप भी, युवाओं के लिए कॉंग्रस ने कहा है कि पहली नोपरी पक्की देंगे, महिलाओं को एक लाख रुपया देंगे, साला ना, तो इससे क्या बदलाओं की उम्मीर नजर आती है आपको? तो अभी जो महेंगाई है, बेरुजगारी है, क्या लोग उसे ट्रस्थ हैं? हाँ, अभी तक तो ट्रस्थ है, हम लोग बहुत ज्यादा ट्रस्थ हैं। अफले से तो असे बात ने बन रही शूप चलाते हैं, कितना कमाई होता है और किस तरह से बदला होना चाहिए अपको लगता है कि देश का अगला पियम यहां से फिर से मिलेगा और आप उसी उम्मेद में हैं कांग्रेस के लिए अब्लों को बुलत नहीं का अगला थ्याय नहीं है किस मारा ऑधार है इस बार जांय है यहां नहीं हम नहीं आप उत्त है यह अभी नहीं जा रहे है यह अर्यहां शेम जा देने या फिर बन सकते है आप के लिए खोशी के बात रही है? मुद्दा नहीं है, नहीं आपको राजनीती से भरी अपरद है, आपको बताई यह क्या बता है? हम लोग चोटे मोटे हां मंग राजनीती मैं के राजनीती के बमेड़ी के व मुद्दा है तो पर जहाँ सब कोई जहां भाईया जैसे का बट भंदी बिगड़ती हैै बो तो आपकी बात की प्रसले वेसे कोई अथर है आपके उपर अज्य था आप जैसे सहेबन के लोगन के लिए महाँगाई नहीं ना इस वोड़ा दिए टरिप जैसाCu तोह सारकार ने कहा कि, अगर सारकार ने आएंगेst Dollhouse लोग इताय दे काम कर रहो है एताय दिंजे राज उगानी की तो वह इसाब से विकास करते हैं और वह के बाद का विकास करें कौने साफ करत कौनों ने ता कुछ नहीं करें अब मोधी जोन कर रहे हैं कर रहे हैं तो डिदी आप बताइए कांग्रेस कहते हैं कि एक लाक रुपे देंगे आपको है अफ़ जो कर रहा है मैंग है तो आपको payments रहा है आपकी का रूख है तो आपका क्या रुख है जो ब्दर खैसके लेकिन आपके लिए किया क caminho कुछ रहे हैं नहीं ही फेरोजणर महेंगा जूए क्या मूद्दर नहीं है हाऊ यह कि पांज वह नहीं कोई जा में पर्धान आपना के पांजी कोई बाता है जोता हम सब्सक्राइब जोता है यह नमस्कार बताइए और आप राइबरी ले क्या महूल पताई यह ठीक ठाक है ठीक ठाक है अच्छी तरह गांधी जी के तरफ है कि विज्टी के तरफ है राहु गांधी ठीक है लेकिन वर्तमान में जो दौर जादा अच्छा ठीक है जबादा च्छी पर इसके अशाब से सबसे कम थी आपको लगता यह ठीक बात है मैंगाई तो कोई भी आदिया कोई प्रधान बन जाएगा तो कर नहीं कर पाएगा अच्छा लेकिन भविस को देखते हुए पर आपके राइबरी से पीम बन सकते हैं गर राहुल को में जीते तो राहुल देखिए ज्यादा चाह लेकिन भवेस के हिसाब से जो क्या करते हैं बीजेपी जादा चाहिए अच्छी है जाती के जनगन्ना की बात नहीं कर रही है वो कहेंगी हम आपकी इस्तिदारी देंगे आपको यौव को एक लाग रुपर देंगे मैलाओ को एक लाग देंगे यह हमाई समस्से जादा सब्सक्राइब करने के लिए हम करने के लिए हम कहते हैं बेरोजगार पढ़े लिखे लोग इधर सोधर भूम रहे हैं उनको नमक रोटी अपना परिवार चलाए यह बहुत इंपोर्टन बात कही कि जनता ने उनको आत्म निरभर करना चाहिए सरकार ने सरकार को रासन नहीं चाहिए कि हमें पांच किलो गेहु देदें दो किलो चावल देदें घैज भी तो है फिर इस तरह गैज भी देदें उसके खर्चे भी देदें इस तरह तो उनों नों यह कर दिया है कि खाली लोग अपाइच कर रहे हैं चोरी करेंगे उस बा लेकिन भी इनको करना चाहिए ना यह तो चुछिया बनाते हैं कि मुर्ख पब्लिक है और ही लिखी है इतने भूम रहे हैं बाजार में लोग बच्चे मारे मारे भूम रहे कोई रोज़ियोदार है कुछ नहीं कुछ भी नहीं है आपके समय में जो युवा आप जब अगर आपके समय के जो युवा थे वह आज रिटार हो गए है हमको रिटार हो गया है कांग्रेस के पिरियर्ड में नौकरी कर रहा है जाया किया में और आपके बेटा भी नहीं कर पा रहा है इसे घूम रहे हैं देखिए यह बात यह बात पे आप क्या का होगे अले यह जो इनको सब्सक्राइब कर दो लेकिन दो रोजगार नहीं दे पारे अपूर्पाया डेली मश्डूरी कर रहा है कर दा है अब यह जो नीच फैला रहा है अब पढ़ी कर लोगा कोई पढ़ी नहीं पाएगा क्यूकि श्कूलों को फीस इतनी महगी हो गई प्राइवेट प्राइवेट स्कूल इंगे कर दिया है। बडरीब आणनी कहा परापाईगा। इनका तो मतलब है राकाण देते रहो पाथ फिलो और यहां मर्ते नहां ना परहें न लिखाई। पसा इसी मेज्ट जैसा है। इन्हों ने एम्स कोल दिया है। यहां अगया है आस्पताल में डाक्टरों पे सरकार ने लगाम लगा दिया उस तरह चाहिए इसकूल को भी लगाम लगा दे हमारे भी बच्चा पला है वालिक टेक्निक में वह अब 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 तरह रुपिया हम तहां उस पर लगा पाएंगे नहीं लगा पाएंगे उसको हम पहनाएंगे कि हम इतना रुपिया लगा पाएंगे लगानी चाहिए अब को यह लगता है कि सरकार ने जो है शिक्षा और थान देना चाहिए जिनों ने इन्होंने स्वास्त पर ध्यान दिया है यह है जमीन जो दी गई है वह अक लेस की उस से दी गई है ठीक है हम यह यह लगवाया डाक्टरों पर लगाम लगा है लेकिन इसी तरह सिच्छा पर प्राइबेट इस्कूल अभी जुलाई में पूरा जोड़ करके दस हजार रुपई या बीस हजार रुपई ले लिया जाएगा हम पंदरह सो रुपई फीज दें हम बारह तेरह जार रुपई महीने क कामाआएंगे हम दो डो बचे हैं जिसके पात दो बच्चे उनके पात से क्रिंप ने कहीं कि रोजगार बहुत ज्यादा इंपर्टेन्ट हैần और दांधेर और राशन की g Townmark लेकिन इससे लोग निर्बर हो जाते सरकार के उपर ये भी अच्छी बात नहीं है भी उन्हें कहीं आप बताइए आप कुछ कहने वाले थे पुब्लिक को आपंग बना रहे हैं जो थोला काम करते हैं रासन देजी आप चलो अभी को कहते हैं कि गरीबी नहीं है मेरे देश मे जब गरीब नहीं तो फी रासन को जा रहे हो जरीब को इनको रोजी रुद्गार देजो अपने बच्चों को पढ़ा सके कम से कम उस लायक बना सके और बच्चे लायक हो जाए तो उनको काम के लिए जो आप इतना पैसा फूक रहें आप तो नहीं फैट्टी वगरा अलग यजिज को आप जाए नहीं हम पांए जाए चाहिए डूंदिश्ते नहीं शुनाओ थो आपको क्या लगता है कि मुद्धों पर चुना होना चाहिए उनको बच्चे बेरोजगर हो उनको रोजगर मिलन चाहिए अब कउंग्रेसों वाले कहते है कि हम अगर सत्न में आए तो यहाओ को एकलाखी देंगे, महिलाओ को एकलाखी पसालाना देंगे, तो इसके बदलावाएगा? अधी आप मिलाए, तब जाना जाए, कोगा जाए. तब आप जो वोट देंगे तब तो कुछ बात बनेगी? अधी यहाँ, वोट जाएपने जाहिए. अभी के सरकर कैसी है Moodi-ji, Yogi-ji के? जी की, तceğיל की, जी की, चीक है है, हाँ, दी-दी बताएए आप क्या कह रहे थे? बताएए, बताएے, कुछछ बहे थे थे, आभॉलि थे, आभूलिये, बोलिये, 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 महंगाई प्रीया महेंगा है पैसा बचनी रहा है पहुरी आप पढ़े लिजे कों सर्विस्में नहीं रही हाजी क्या है भी ज़िए राइबरिली का इस बार माहूल क्या है उपर वाला क्यों आप ही तो है ना वोट आप देंगे तो उपर वाला क्यों देखे का सब सामने आजिया आप नहीं लेकिन आप मुझे बताइए कि जनता को किन मुद्धे पर लगता है कि चुनाव होना चाहिए या बेरुज़गारी मुद्धा है महंगाई मुद्धा है कोंग्रेस कहती है जाते कि जंदना करेंगे उनकार चेंज होएसे का महंगाई घड़ सब्सक्राइब करेंगे तो इससे क्या बदलाव आएगा इसे खाली सुने जाओ ना मोधी दे पाए है ना कॉंग्रेस देपाए है आपको दोलों के दरव परोसा नहीं है जो हों कि वह तो प्राप्त करो दभन हैं अब ऑले जान जाए हुए कि तो अ कि फार इधे में क्या महल है इस सः जब्सक्ता काम गाले मल सकता लेकिं वोड़ा ये डरार सब्सक्राइब और पूरा खांदाना मार्ट थोड़ी ने कंस्वा सालान से लेकिन जो है अब दिने नान से नहीं पहुतना अब नहीं दिया जाएगा यहां पत्का चौर है लत्रियाड करीब के लुटा पाड़ा जिस के देखे हाद जमीन क्वा बेड़ा हुआ लत्य चौर अच्छा था वोट यहां पर बीएस्टी भी कॉंटेस्ट करती है हमेशे हर साल करिए और फिर रहा वह तो खेट खेट है और यादो जी है यादो को मत्लब नहीं हो सब कांगरस में जाएगी अच्छा सब कांगरस में जाएगा बीएस्पी को ने मिलेगा अश्यादो एक एद रहर का झाल झाल